सबसे पहली बात तो ये भारी उम्मीदवार है जी Arun Govil.
हमारे नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है।
और पूरे देश में 80 लोकसभा के टिकट हमारे राजपूतों के काटे गए हैं। राजपूत चुप नहीं बैठेगा, जवाब देगा, गुजरातियों को गुजरात भेज के मानेगा।
Arun Govil से को वोट नहीं देंगे जी। राम वाम के नाम से कोई नहीं जीता। सन्नी देओल ने भाई वहाँ जाकर जी पाकिस्तान में नल पाड़ लिया था, सब उसके पीछे नहीं लगने के। कोई राम रामचंद्र जी बन गए और ये वो होने लगे, ऐसा कुछ नहीं है जी।
मगर bjp से तो इस कदर वफादारी की है कि फूल के अलावा बटन को देखा ही नहीं राजपूत ने। नाराज है वो जाओगा, दबाओगा उसे जो bjp को हराओगा।
तो वोट की चोट से हम इस भाजपा को, उस पेड़ को, जिस पेड़ को राजपूत समाज ने अपने आप लगाया और इतना बड़ा किया, हम दोबारा दिखा देंगे कि हम ही ने वो पेड़ लगाया और हम ही उस पेड़ को उखाड़ के फेंक देंगे।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में 2024 का लोकसभा चुनाव अब धीरे धीरे अपने रंग बदलने लगा है, करवट बदलने लगा है। मेरठ की जो सीट थी वो अभी कश्मकश उसमें थी, लेकिन अब जो मुजफ्फरनगर की सीट है उसमें भी कश्मकश आ गई है। और ऐसा सिर्फ मुजफ्फरनगर की सीट में नहीं है, बल्कि ये पूरा पश्चिमी उत्तर प्रदेश का ही ऐसा हाल है, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश से जो ठाकुर समाज है उन्होंने अब विरोध जता दिया है भाजपा का। वही भाजपा और वही ठाकुर समाज जो भाजपा से लगातार जुड़े हुए थे। अगर मैं बात करूं सरधना विधानसभा की तो वहां पे sangeet som थे जो ठाकुर समाज से आते हैं, लेकिन विधानसभा चुनाव में वो हार गए और अतुल प्रधान वहां के विधायक बन गए। उसके बाद ये उम्मीद जताई जा रही थी कि लोकसभा में अब ठाकुर समाज से किसी को टिकट दिया जाएगा, लेकिन टिकट नहीं दिया गया और इसी की वजह से अब ठाकुर समाज का विरोध सामने आने लगा है। इस समय मैं मौजूद हूँ राली चौहान गांव में और यहाँ पे ठाकुर समाज के जितने भी गणमान्य लोग हैं वो यहाँ बैठे हुए हैं और पंचायत यहाँ पे चल रही है। ये तो पंचायत सिर्फ राली चौहान की है, लेकिन इसके अलावा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में काफ़ी ऐसे गाँव हैं, जिले हैं और कस्बे हैं जहाँ पर इसी तरीके से पंचायत जोड़ी जा रही है। सिर्फ यही एक चर्चा है कि आखिर ठाकुर समाज को टिकट क्यों नहीं दिया गया, ये एक बड़ा सवाल बना हुआ है। और इसी ठाकुर समाज को अब जोड़ने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी पहुंच रहे हैं और उनका जो मकसद रहेगा वो यही रहेगा कि कैसे इस समाज को दोबारा से जोड़ा जाए, लेकिन जो समाज में गुस्सा है वो लगातार बरकरार है। तो जो मैंने कहा है क्या वो बात सही है? क्या इसी तरीके का ही विरोध है बिल्कुल ठाकुर समाज में?
हाँ, विरोध तो है ही चारों ओर। क्या ये तो जिला मेरठ में क्या पूरे देश में रोष है, पूरे देश में विरोध हो रहा है। हमारे नेताओं को गिरफ्तार किया जा रहा है। मकराना जी गिरफ्तार कर लिए गए, आज गुजरात से शेखावत जी गिरफ्तार कर लिए गए। और बड़े शर्म की बात है, वहाँ कोई पुलिस ऑफिसर हैं या पुलिस के कर्मचारी मैं तो नहीं जानता, उनकी पगड़ी तक को वहाँ गिरा दिया गया है। तो बहुत शर्म की बात है ये। थोड़ा मर्यादा में भी पुलिस रहे, क्षत्रियों के गुस्से का कहीं उन्हें सामना ना करना पड़ जाए, ये भी ध्यान रखें।
योगी आदित्यनाथ आएंगे, वो आप लोगों को जोड़ने की कोशिश ज़रूर करेंगे कहीं ना कहीं। तो क्या लगता है कि क्या उनके कहने से क्या ठाकुर समाज मान जाएगा या किस तरीके की चर्चा इस समय जो है आप लोगों के सभी के बीच में चल रही है?
देखो, जहाँ तक जोड़ने की बात है, योगी जी जोड़ने आ रहे हैं। जुड़े हुए तो हम ऑलरेडी हैं, कश्मीर से कन्याकुमारी तक जुड़े हुए हैं। और जो रोष है, जो ये गुस्सा है, ये सवाल ये सिर्फ ये नहीं है कि मेरठ की लोकसभा सीट का या गाजियाबाद का, सवाल ये पूरे भारत देश के क्षत्रिय के सम्मान और स्वाभिमान का है। और सवाल है ये गद्दारी का। भारतीय जनता पार्टी 40 साल इसकी आयु है, जब से पैदा हुई राजपूत समाज इसका कस के हाथ इसका पकड़ा, दो सीटों से 350 सीटों तक क्षत्रिय समाज इसे लेकर गया राष्ट्रवाद की वजह से। और आज वही पार्टी वो काम कर रही है कि मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं, इसे सीधी सीधी गद्दारी कहते हैं। और गद्दारी को जवाब देने का काम क्षत्रिय को भली भांति आता है। सवाल अब ये मेरठ सीट का नहीं रहा, सवाल हमारे स्वाभिमान का, सम्मान का है। यदि क्षत्रिय ही नहीं होगा भाजपा में, राष्ट्र में या शासन व्यवस्था में, तो क्या राष्ट्रवाद की कल्पना कर सकते हैं? या क्षत्रिय विहीन भाजपा बना के ही इनका राष्ट्रवाद जिंदा रहेगा? राष्ट्रवाद के नाम पे हमें भेंट चढ़ाया जाएगा। और राष्ट्रवाद सिखा भी किसे रहे हैं? क्षत्रिय समाज को, जो हजारों वर्षों से राष्ट्रवाद का दूसरा नाम रहा है, वो क्षत्रिय समाज ही रहा है। शायद ये इतिहास भूल गए हैं, इतिहास इन्हें याद करने की जरूरत है।
आज गुजरात में एक सांसद, दो कौड़ी का सांसद हमारी छत्राणियों के बारे में उल्टी सीधी बातें बोल रहा है। मोदी जी उस इतनी हिम्मत नहीं कर पा रहे कि उसे हटा सकें या उसका वहाँ से टिकट काट दें, तो राजपूत समाज चुप क्यों बैठेगा? और पूरे देश में 80 लोकसभा के टिकट हमारे राजपूतों के काटे गए हैं। राजपूत चुप नहीं बैठेगा, जवाब देगा, गुजरातियों को गुजरात भेज के मानेगा।
मोस्टली सीटें जो है राजपूत समाज की, जो हमारी मेन जो सीट है वो है गाज़ियाबाद। और गाज़ियाबाद में लगभग पाँच लाख वोट से मतलब हर बार हमारा राजपूत कैंडिडेट जीतता आया है और जीतता रहा है। इस बार भी इन्होंने वहाँ पे अन्य जनजाति को मतलब अन्य जाति के उसको कैंडिडेट को टिकट दे दिया, तो ये भी बहुत बड़ा तमाचा है राजपूत समाज के ऊपर और इस राजपूत समाज इस तमाचे को नहीं सहेगा। किसी की हार जीत का फैसला तो हम नहीं करते, वो तो समाज है, पूरा भारत देश है, पूरे भारत देश की जनता है, वो जिसको चुनेगी वो है। हम ये भी नहीं कहते कि हम सरकार बना देंगे अपने बलबूते पे, लेकिन ये है कि हम जो अपना अधिकार है, हमारा जो अपना हक है, उसको हम पा के रहेंगे।
सबसे पहली बात तो ये भारी उम्मीदवार है जी Arun Govil Meerut सीट से, इसका यहाँ इतना वो नहीं है। अगर हमारा यहाँ से क्षत्रिय समाज का कोई भी आदमी टिकट लड़ता तो सुबह आठ बजे हराता, विपक्ष पार्टी को आठ बजे हराता वो बिल्कुल। अगर कैंडिडेट राजपूत होता यहाँ तो ये सबसे बड़ा विरोध तो यही है, भारी कैंडिडेट है भाई, लोकल आदमी से मिल जाएगा, कल को बम्बई भाग जाइए जीत के, कौन लाओगा पकड़ के से। अमरपाल जी के कुटुंब से ले लेते, इधर बारह में से ले लेते, sangeet som थे, कई आदमी थे जी।
अभी तक अग्रवाल था।
नहीं चलो अग्रवाल तो उससे आ गया, हाँ, लेकिन sangeet som जी थे, बारह में बहुत आदमी थे, उदयभान जी थे, बहुत आदमी थे यहाँ।
sangeet som पे भरोसा जताया जा रहा था।
बिल्कुल जी।
जी सही बात है, sangeet som.
बिल्कुल सही बात है।
भाई अपना आदमी तो अपना ही होगा जी।
तो इस बार वजह क्या रही कि सरधना में उनको हार वहां पे मिल गई और अतुल प्रधान जीत गए?
ये तो हो ही जाए, हार जीत तो सभी के साथ है, कोई वो थोड़ी है।
बस क्षत्रियों में तो है कोई तो योगी यहाँ आके हमसे बात करेगा आगे यहाँ, वो बोलते वहाँ क्या क्या चला जाएगा, ये होगा वो होगा, तो हम तो कौन पूछेगा?
तो आप जाओगे नहीं वहाँ पे सभा में?
मैं हम हम देगा थोड़े क्यों जाएंगे? जब जब हमारा नहीं, हम नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे सभा में वहाँ पर।
नहीं, ऐसा नहीं है, जाएंगे वहाँ पे भी जाएंगे और योगी जी का तो दिल से आदर, उनका स्वागत करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। योगी जी हमारे ही हैं, लेकिन हमारा जो विरोध है वो योगी जी से भी नहीं है, हमारा विरोध पार्टी से है।
अच्छा, मेरठ की सीट को लेकर क्या चल रहा है arun govil का, क्या लगता है?
arun govil से को वोट नहीं देंगे जी।
अच्छा, मैं अगर कहूँ कि जैसे राम का किरदार वो निभा चुके हैं, तो भाजपा ने एक कोशिश करी है कि राम को मैदान पे उतारते हैं, तो क्या लगता है कि क्या इस नाम से वो राम के नाम से जीत पाएंगे?
राम वाम के नाम से कोई नहीं जीता। सन्नी देओल ने भाई वहाँ जाकर जी पाकिस्तान में नल फाड़ लिया था, सब उसके पीछे नहीं लगने के, कोई राम रामचंद्र जी बन गए और ये वो होने लगे, ऐसा कुछ नहीं है जी।
अच्छा, दूसरे तरफ जो है मैदान में sunita verma भी है, मेयर रह चुकी हैं, उनके बारे में क्या कहेंगे? योगेश वर्मा की पत्नी है।
नहीं, हम जानते ही नहीं उसे, हमने bjp से अलग कोई देखा ही नहीं। पहली बात तो कैंडिडेट ये है,
bjp पहली पसंद है लेकिन उम्मीदवार अच्छा नहीं।
उम्मीदवार अच्छा नहीं है।
नहीं, आप बता रहे थे कि इस बार जो है वोट का बहुत ज़्यादा मसला रहने वाला है मेरठ।
जैसे कह रहे हैं ना हमारे भाई साहब हैं कि bjp तो पसंद थी, bjp तो हमने कहा था चालीस साल से bjp को हमें तो लेके आए, मगर bjp से तो इस कदर वफादारी की कि फूल के अलावा बटन को देखा ही नहीं राजपूत ने। मगर अब क्या वो बटन दबाओगा तो जब जब वहां तक जाओगा, जाने का ही नहीं, घर में रहेगा, अपने विरोध है। अगर हमसे नहीं कोई और बटन दब रहा किसी से तो अपने घर में रहेगा वो, बटन ना दबाने का, घर में रहेंगे, वोट का बहिष्कार, bjp का बहिष्कार रहेगा। ज़्यादातर की ये मांग है, ज़्यादातर। बाकी कुछ ऐसे भी हैं जो bjp को हराने वाले कैंडिडेट को देंगे, वो व्यक्तिगत लोगों का अपना चुनाव है, बस चुनाव दो ही है। या तो घर में है जो ज़्यादा ही नाराज है वो जाओगा दबाओगा उसे जो bjp को हराओगा।
मुख्यमंत्री आ रहे हैं, लेकिन परसों सिसौली में भी आपकी एक पंचायत होने जा रही है, ऐसा आपने बताया।
हाँ, सिसौली में ग्यारह तारीख में पंचायत है, वो जिला मेरठ की है। यहाँ अपने तीस गांव लगभग हैं राजपूत भाइयों के, क्षत्रियों के, गढ़ रोड पर केवल, शहर में अलग हैं। दो लाख करीब वोटर है इस जिले लोकसभा पे। तो ये जिले की पंचायत है, सिसौली में ग्यारह बजे है, और वो पंचायत इसीलिए है, अपना विरोध दर्ज करने के लिए है।
जैसे मेरठ से एक क्रांति का जो है बिगुल बजा था और यहाँ से आज़ादी के अलग जो उठी थी, ठीक इसी तरीके से अब ठाकुर समाज ने भी, क्षत्रिय समाज ने भी ये बिगुल अब बजा दिया मेरठ से।
ये बिल्कुल बजा दिया है और ये रोष केवल मेरठ तक सीमित है ऐसा नहीं है, ये रोष पूरे हिंदुस्तान में है। पूरे राजपूत समाज जो पूरे भारत में रहता है, ये वहाँ वहाँ ये रोष है। और ये रोष क्योंकि हम लोकतांत्रिक व्यवस्था में रहते हैं तो वोट की चोट से हम इस भाजपा को, उस पेड़ को, जिस पेड़ को राजपूत समाज ने अपने आप लगाया और इतना बड़ा किया, हम दोबारा दिखा देंगे कि हम ही ने वो पेड़ लगाया और हम ही उस पेड़ को उखाड़ के फेंक देंगे। समाज का सम्मान से ऊपर कुछ नहीं है। इन लोगों ने ये मान लिया है कि राजपूत समा के भारतीय जनता पार्टी की वजह से राजपूत है। हम इस गलतफहमी को दूर कर देंगे कि हमारे लिए सबसे पहले हमारा समाज है, उसके बाद में बाकी कुछ है। एक बात और थी, आपने पूछा कि हम किस सीट से चाहते थे कि हमारा समाज का टिकट हो। देखिए, पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हर एक सीट, आप किसी भी सहारनपुर से लेके आगरा तक, आप किसी भी सीट पर देख लीजिए, राजपूत समाज की मजबूत दावेदारी है। मैं तीन चार सीटें लोकसभा की ऐसी हैं, अलीगढ़, गौतम बुद्ध नगर, जहां लगभग साढ़े तीन तीन पौने चार चार, लगभग पांच पांच लाख वोट हमारा है। तो ये वाली बात तो बोलने की आवश्यकता ही नहीं है कि हम किस सीट से, हमारी दावेदारी पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में है। ना मिलना इसका रोष पूरे समाज में है, जिसका खामियाजा भारतीय जनता पार्टी को 2024 के लोकसभा चुनाव में जबरदस्त उठाना पड़ेगा।
अच्छा, मुजफ्फरनगर जो है वहाँ पे संजीव बालियान और हरेंद्र मलिक के बीच में जो है मुकाबला है। सरधना जो विधानसभा है वो मुजफ्फरनगर लोकसभा में लगती है। बड़ी संख्या में ठाकुर वहाँ पे भी रहते हैं और उन्होंने भी विरोध किया है। तो क्या लगता है कि मुजफ्फरनगर की सीट का पेच फंस सकता है इस चीज़ को लेकर?
बिल्कुल फंसेगा, क्योंकि पूरे क्षत्रिय समाज का रोष है। हमारे दादाओं ने, बाबाओं ने इसके झंडे उठाए हैं, इसकी दरिया बिछाई हैं। जब इनके दो सांसद नहीं होते थे, इन्हें सींचते हुए लेकर आए हैं और 300 साढ़े तीन सौ के पार लेकर आए हैं और ये आज हमारा इस तरीके से बहिष्कार कर रहे हैं, तो क्षत्रिय समाज इसका ईंट का जवाब पत्थर से बिल्कुल देगा। तो रिजल्ट आने पर इन्हें पता चल जाएगा।
अच्छा, कोई दूसरी पार्टी नहीं लगती कि भाजपा को टक्कर देने के लिए अगर क्षत्रिय जाता है कहीं और तो लगेगा कि हाँ हमें दूसरी पार्टी का साथ देना चाहिए?
हमें दूसरी पार्टी का साथ देना ही नहीं चाहिए, हम दे नहीं सकते, क्योंकि हम शुरू से ही जितने भी राजपूत समाज रहा है ना, शुरू से bjp को सपोर्ट करा है, उसके साथ खड़ा हुआ है, कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हुआ है। आज ये कंधा उन्होंने हटा लिया तो वो सोचता है कि हम गिर जाएंगे। राजपूत समाज कभी नहीं गिरा।
टिकट तो यहाँ पे बढ़ चुके हैं, अब टिकट तो बदला जा ही नहीं सकता, तो क्या अब चुनाव के बाद में भी विरोध इसी तरीके से?
हाँ जी, विरोध रहेगा, हरदम विरोध रहेगा। उसमें विधानसभा में भी विरोध रखेंगे जब हमारा कोई आदमी नहीं। क्या ठाकुरों में कोई पढ़ाई लिखाई नहीं है? बनिए पढ़े लिखे हैं या और समाज ही पढ़ा लिखा, ठाकुर अनपढ़ थोड़ी है।
बताइए आप, ठाकुर sangeet som है, उदयभान जी हैं, यशपाल जी हैं और तोमरों में बहुत है, उन्हें टिकट देते।
तो देखिए, ये जो विरोध है इस समय ठाकुर समाज का, क्षत्रिय समाज का, वो सामने आ रहा है और 2024 का जो लोकसभा चुनाव है वो कहीं ना कहीं अब भाजपा के लिए मुश्किल बनता जा रहा है। कहना यही है कि चाहे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद ज़मीनी स्तर पर आकर समझाने की कोशिश क्यों ना करें, लेकिन जो टिकट का बंटवारा था वो तो अब हो चुका है, उसमें तो अब कोई फेरबदल नहीं हो सकता। लेकिन अगर पहले फेरबदल हो जाता तो शायद इस समाज को फिर से मनाया जा सकता था, फिर से जोड़ा जा सकता था। एक बड़ी मुश्किल पश्चिमी उत्तर प्रदेश से भाजपा के लिए सामने आ सकती है और 4 जून को फैसला हो जाएगा कि आखिर जो 400 पार का नारा भाजपा दे रही है, क्या पश्चिमी उत्तर प्रदेश से या पूरे उत्तर प्रदेश से उस नारे पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता। वीडियो जर्नलिस्ट राजेश शर्मा के साथ प्रत्यूष शर्मा, श्रेष्ठ यूपी, मेरठ।
उत्तर प्रदेश की हर खबर से अपडेट रहने के लिए श्रेष्ठ यूपी को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें श्रेष्ठ यूपी।